नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS channel में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो SPEED AND VELOCITY को लेकर के है। इसके बारे में हम लोग अच्छे से समझेंगे और क्या-क्या चीज़ें इससे बन सकती हैं, प्रश्न क्या पूछे जा सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी से ये निवेदन करूंगा कि वीडियो को प्लीज़ आप लोग खूब अच्छे से शेयर किया कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप इस पे प्यार हमको दिया कीजिए, क्योंकि देखिए जब तक आप वहां से लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करेंगे हमारा मनोबल नहीं उठेगा ऊपर, और जब मनोबल एनर्जी नहीं मिलेगी तो हमको जो है काम करने में भी मज़ा नहीं आएगा। इसलिए आप सबसे यही निवेदन है कि बैठे-बैठे शेयर ही करना है, तो लगातार शेयर करते रहिए। और जैसा कि मैंने वादा किया था, वीडियो अब पर डे पढ़ रही हैं, तो वीडियो अब पर डे पढ़ेंगी, आप इसके लिए टेंशन ना लीजिए। जल्दी से जल्दी चीज़ों को कवर कराया जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कराया जाएगा, ताकि आपकी चीज़ें जो है मैक्सिमम जो है जो है कवर हो सकें। तो अब इसी के साथ जो है मैं स्टार्ट करता हूँ। और SPEED AND VELOCITY लगातार इसको वीडियो पढ़ रही है, उसको आप नोट करते रहिए, प्लीज़ नोट करते रहिए। नोट करने से क्या होगा, एक शॉर्ट नोट प्रिपेयर हो जाएगा जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए SPEED AND VELOCITY, साथ ही साथ अंतर भी बताऊंगा क्या होता है SPEED AND VELOCITY में। तो अब आप यहां पे देख रहे होंगे, आइए पहले सबसे पहले पढ़ते हैं चाल होती क्या है, मतलब स्पीड क्या होती है। कोई वस्तु एकांक समयांतराल में जितनी दूरी, ध्यान दीजिएगा, जितनी दूरी तय करती है या करता है उसे उस वस्तु की चाल कहते हैं। देखिए एकांक मतलब होता है यूनिटी, एकांक मतलब क्या होता है, यूनिटी। एकांक मतलब एक समय में, एकांक मतलब एक समय में कोई वस्तु, ध्यान दीजिएगा, कोई वस्तु एकांक समयांतराल, समयांतराल तो समय का जो अंतराल है, समय का जो अंतराल है उसमें जितनी दूरी तय करती है उसे उस वस्तु की चाल कहते हैं। यानी आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। ये एक्चुअली समय कह लो या समयांतराल कह लो, एक ही बात है। अब जरा गौर करिएगा, मैंने ये कहा कि दूरी तय करती है, पर यहां मैंने किसी भी प्रकार के डायरेक्शन की बात नहीं की। मैंने मैग्नीट्यूड की तो बात की, मैंने मैग्नीट्यूड की तो बात की, बट यहां पे मैंने किसी भी तरह से डायरेक्शन की बात नहीं की। मैंने ऐसा कहा क्या कि कोई वस्तु एकांक समयांतराल में उत्तर दिशा में जितनी दूरी तय करती है उसे उस वस्तु की चाल कहते हैं? नहीं ना, मैंने ऐसा कहा, यानी मैंने डायरेक्शन की चर्चा नहीं की। जरा गौर कीजिएगा, यहां पे इस परिभाषा से आपको डायरेक्शन के बारे में नॉलेज नहीं मिलती है, बट मैग्नीट्यूड के बारे में नॉलेज मिल रही है। मैग्नीट्यूड, परिमाण के बारे में आपको नॉलेज मिल रही है। तो इसका मतलब चाल क्या है, एक अदिश राशि है, ये हमको पता चल जाता है। It is a scalar quantity. चाल एक अदिश राशि, और अदिश राशि मैंने पहले इसे प्रीवियस वीडियो में बता रखा है, वे राशियां जिनमें परिमाण तो होता है, मैग्नीट्यूड तो होता, परंतु दिशा नहीं होती, अर्थात डायरेक्शन नहीं होती, वो होते हैं हमारे क्या, क्या होते हैं? अदिश राशियां होती हैं। चीजें क्लियर है? तो कहने का मतलब चाल बराबर दूरी बटे समय, और ये कैसी राशि है? एक अदिश राशि है, क्योंकि यहां हमको परिमाण देखने को मिलता है, दिशा देखने को मिलती नहीं है। चलिए इसकी यूनिट हम देख लेते हैं। तो यूनिट मीटर पर सेकेंड होती है, थोड़ा सा ये ध्यान देंगे, थोड़ा सा ये आप गौर करेंगे। इसके बाद देखिए कोई वस्तु, नेक्स्ट है, कोई वस्तु एकांक समयांतराल में जितनी विस्थापित होती है उसे उस वस्तु का वेग कहते हैं। अब जरा अंतर हो गया, यहाँ पे विस्थापित होती है, विस्थापित की बात हो रही है, डिस्प्लेसमेंट की बात हो रही है, याद रखिएगा, चीज याद रखिएगा, चाल में दूरी की बात करेंगे और वेग में विस्थापन की बात करेंगे, है ना। और ये वही विस्थापन है दोस्तों। और याद रखिएगा, मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बता रखा है कि मैंने बताया था कि ए से, ए से चीजें जो है बी तक अगर चल रही हैं, अगर जैसे मान लीजिए, जैसे कोई चीज है, अगर जैसे मान लीजिए कोई ए से बी तक चल रही है और बी से सी तक चल रही है, तो मैंने क्या बताया, ये जैसे ये चार है और ये तीन है, और तो अगर मैं अब अभी आपसे कहूँ तो कुल दूरी कितनी हुई, तो कुल दूरी चार प्लस तीन आपने बता दी, यानी कि सात हो गई। यहाँ तक तो चीज़ें क्लियर हो गई। बट मैंने कहा कि जब ये मैंने रिजल्टेंट निकाला तो ये फाइव आया, और मैंने बताया ये इस डायरेक्शन में, मतलब कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है। इसका मतलब ये क्या हो गया, ये हमने जहां इसकी बात कर दी, डायरेक्शन की बात कर दी, वो क्या हो गया, सदिश राशि हो गई, यानी कि वेक्टर क्वांटिटी हो गई। कोई वस्तु एकांक समयांतराल में जितनी विस्थापित होती है उसे इस वस्तु का वेग कहते हैं। जहां पे विस्थापित आ गया, जहां पे विस्थापन आ गया, तो वो तो भाई सदिश राशि हो ही गई ना। यानी सदिश राशियां वे राशियां जिनमें क्या हो, क्या हो, परिमाण के साथ साथ दिशा भी हो, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी हो, वे हमारी कैसी राशियां होती हैं, सदिश राशियां होती हैं। कैसी राशियां होती हैं, सदिश राशियां। कैसे होती हैं ये मैंने आपको बता दिया, चीजें क्लियर हो गई होंगी। यानी किसी निश्चित दिशा में, देखिए दोस्तों यहाँ पे दिशा की बात हो गई, यहाँ पे, यहाँ पे दिशा की बात नहीं थी पर यहाँ थी। किसी निश्चित दिशा में गतिशील वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं। पर्टिकुलर किसी दिशा में, पर्टिकुलर किसी दिशा में जब हम बात करें, जब डायरेक्शन को भी इंक्लूड, इंक्लूड कर लेते हैं तो वो VELOCITY हो जाती है। बस इतना आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। एक एग्जांपल दूंगा, जैसे मान लीजिए वेग बराबर भी आप समझ रहे होंगे विस्थापन बटे समयांतराल होता है, और इसकी भी यूनिट मीटर पर सेकेंड ही होती है, ठीक है। ये सब सारी चीजें हो गई। अब जरा गौर कीजिएगा, यहाँ कोई व्यक्ति है और स्पीड तक उसको आना है, तो उसकी स्पीड क्या होगी, फाइव किलोमीटर पर आवर। स्पीड की जब भी हम बात करेंगे तो हमने क्या बोला, फाइव किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे स्पीड क्या हो गई, यहाँ पे तो स्पीड फाइव किलोमीटर पर आवर हो गई। अब जैसे मान लीजिए कोई सर्कुलर पाथ है, यहाँ से व्यक्ति दौड़ना स्टार्ट करता है तो उसकी स्पीड तो फाइव किलोमीटर पर आवर हो गई, और वापस वो बिंदु ए पे जब आएगा तो उसकी VELOCITY क्या होगी, जीरो, क्योंकि कोई डायरेक्शन थोड़ी क्लियर है, वो तो गोल गोल घूम रहा है ना, कोई डायरेक्शन क्लियर है क्या, कोई डायरेक्शन क्लियर है, कोई सर्कुलर पाथ है, उस पर एक व्यक्ति 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अगर दौड़ रहा है, अगर दौड़ रहा है, वो दौड़ रहा है और वापस अपने ए बिंदु पे आ जा रहा है, तो उसकी स्पीड तो 5 किलोमीटर पर आवर हो गई, परंतु VELOCITY जीरो हो गई। कैसे हो गई? क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन थोड़ी हो तो गोल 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 घूम रहा है ना। जब पर्टिकुलर किसी डायरेक्शन में जा रहा होता या हम किसी डायरेक्शन की बात कर रहे होते, जैसे मैं कह देता ए टू सी जा रहा है, ये डायरेक्शन में बात कर दिया होता, तब तो वो वेग हो जाता है, है ना, तब उसमें विस्थापन भी आ जाता है, बट ऐसा नहीं है। तो अब दोनों को अंतर आप समझ गए होंगे। चाल एक अदिश है, चाल एक अदिश राशि स्केलर है, और वेग एक सदिश यानी कि वेक्टर है। चाल में हमेशा दूरी को लेते हैं और वेग में हमेशा विस्थापन को लेते हैं। थोड़ा ये जरूर गौर करिएगा, बड़ा कंफ्यूजन होता है बच्चों को, छोटे-छोटी बातें हैं पर यह है मोटी हो जाती है। तो कहने का मतलब ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा, difference between speed and velocity, यही डिफरेंस होता है। तो मैं अब उम्मीद करूंगा वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, और प्लीज़ अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ शेयर भी कीजिए, लाइक कीजिए। वीडियो पर डे पड़ रही तो हम अगर आप तत्पर हैं तो प्लीज़ आप भी तत्पर होइए और खूब ढेर सारा प्यार बरसाइए। इसी के साथ इजाज़त लेता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।